हेलो दोस्तो, इल्कम टू मैं चैनल विकी करियाशन, माँ आपको अपना दोस्त विकी दोस्तो आज हम बात करेंगे बेंगोली की न्यू वेब स्रीज वाटर बोटल के बारे में दोस्तो वाटर बोटल दिपक चक्रवर्ती और राजतवा दत्ता लीड रोल में इसके दोस्तो इसका निर्देशन, डाइरेक्शन, तथागत, मुखरजी ने किया है दोस्तो यह एक साइकोलोजिक क्राइम, ड्रामा मुई है जिसके अंदर में आपको क्राइम, ड्रामा, थ्रिलर, सस्पेस और एक सीरियल, किलर की कानी देखनों को मिलेगी दोस्तो यह वेब स्रीज पहले बैंगॉली में रिलीज की की थी, लेकिन जश्ट अभी दोस्तो यह जीव फाइप प्रो आपको हिंदी में भी देखनों को मिल जाएगी दोस्तो इस वेब स्रीज को आईम डिबी की तरफ से 10 में से 7 की रेटिंग मिली है दोस्तो अगर आप यह वेब स्रीज देखने का प्लान बना रहे हो तो जरूर एक बार इस वेब स्रीज को आप अराम से देखते होते हैं बहुत ही गजब की वेब स्रीज है, इसमें एक सीरियल किलर की स्टोरी है जो के आपको क्राइम त्रिलर और जबर्दस सस्पेंस भी इस वेब स्रीज में आपको देखनों को मिलने वाला है सबसे अची बात है दोस्तो इस वेब स्रीज में जो की स्टोरी लाइन अप है आपको एक मिन्ट के लिए भी बोर होने का मुका नहीं देती है दोस्तों सबसे एक और बड़िया बात है इसमें जो भी एक्टर ने काम किया है बहुत ही कमाल का काम किया है दोस्तों अगर इसकी स्टोरी के बारे हम बात करें तो एक एसा ही एक सीरियल किलर होता है जिसके मान सिंग संतुलन खराब हो जाता है रहो एक स्कूल पढ़ने वाले छोटो छोटे बच्चे होते हैं दोस्तों 6-12 साल के बच्चों को उनकी हत्या करते हैं दोस्तों उसके हत्या करने के पीछे के क्या वज़ा है क्यों वो उनको मारना चाता है क्यों उसको मारता है और कितने और बच्चों को वो मारेगा यह सब आपको देखने के लिए जीप फ जाती है उन यादों के कारण में दोस्तों कुछ लोग तो उन यादों को बूल जाते हैं और कुछ ऐसी लोग हो जाते हैं जो कि उन यादों को जिंदगी बर के लिए भी अपने पसाथ में रखते हैं दोस्तों ऐसे ही है कि यह सीरियल किलर है जिसके साथ में बच्पन में कु कि जो यादे होती है दोस्तों वो अभी जो स्कूल जानने वाले लड़के होते दोस्तों उनके अपना गुसा निकालता है वो एक के करके बहुत सारे बच्चों को मारता है दोस्तों अभी इसके पीछे में पुलीस इन्वेस्टिगेशन होती है दोस्त पुलीस वाले होते हैं पुलीस एकदम से इसके हाथ नोकी पीछे पर जाती है, क्या वो सीरियल किलर को पकड़ पाएंगे और नहीं पकड़ पाएंगे देखने वाली बात है। दोस्तो लेकिन जो सीरियल किलर है उसकी जो सस्पेंट स्टोरी है, वो भी आपको एकदम जिलापत क्योंने लगी।